नमस्कार आप देख रहे हैं बोल्सकाय मैं हूँ आपके साथ पूजाब शेष्ट यूरिन की भी एक निर्धारित मात्रा है जो सभी समाने लोगों में लगबग बराबर है हेल्थ एक्सपर्ट्स के नुसार एक स्वस्त व्यक्ति एक दिन में करीब 500 मिलिलीटर यूरिन पास करता है ये यूरिन दिन भर में पिये गए पानी और खाय गए भोजन के सत्व को सोखने के बाद बचा हुआ अप्शेष्ट होता है अगर कोई व्यक्ति इससे कम यूरिन पास करता है तो इसे पेशाब कम आना कहा जाता है पेशाब कम आ रहा है यानि कि विशाक्त पदार्थ शरीर में जमा हो रहे है यदि इने समय रहते शरीर से बाहर न किया जाए तो ये आपको कई गंभीर रोगों की तरफ धकेल सकती है इसी से जुड़ी कुछ बात हैं आज के विडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं पेशाब कम आने से क्या होता है सामाने से कम यूरिन आने पर शरीर को कई जानलेवा रोग घेर लेते हैं इसकी शुरवाद किड्नी को नुकसान पहुंचाने से होती है इसलिए पेशाब कम आने की किड्नी की बीमारी के प्रारंबिक लक्षण के रूप में देखा जाता है इससे और भी रोग होती है किड्नी फेल होना, किड्नी में इंफेक्शन होना, बलड प्रेशर कम रहना, हार्ट समस्याओं का खत्रा बढ़ना, पेट पर सूजन, मालसिक समस्याओं, एनिमिया, मिर्गी यूरिन कम आने की लक्षण क्या है एक वयस के व्यक्ति तो इस बात का अंदाजा लगा सकता है कि इसके यूरिन की मात्रा कितनी है और 500 एमिल के आसपास है या नहीं लेकिन यदि आपको किसी पी तरह की शंका है तो आप इन लक्षणों से भी पहचान कर सकते हैं कि आपको पेशाब सामाने से कम आ रहा है तरह की शिकायत हो रही है तो सबसे पहले तो आप हर दिन पीने वाले पानी की मात्रा बढ़ाले कम से कम आठ से दस ग्लास पानी रोज भी हैं हर दिन परिया आप तो मात्रा में पानी पीने की सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि आप एक लीटर की वाटर बॉटल ले ले और हर दिन इसमें दो से तीन बॉटल पानी पीएं यदि इससे भी आपको अपनी समस्याओं में आराम ना मिले तो आप डॉक्टर के पास तो रत जाएं फिलाले से वीडियो में इतना ही ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल बोल्ट सकाय सब्सक्राइब करें